अब जब जन्मास्ट्वी नजदेक आही गई है तो आप सभी लोग यह सोच नहींगे कि जन्मास्ट्वी में स्री क्रिसिन जी के भोग के लिए क्या बनाए तो आज के वीडियो में आप लोगों को बहुत ही अच्छा आप्शन बताने वाला हूं जो कि आप इस जन्मास्ट् कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो अब तक जल्दे जल्द पहुंचे लिए अपना बोग बनाना शुरू करते हैं तो बोग बनाने के लिए हम एक पैन में सबसे पहले दो चमच घी ले लेंगे और दो चमच घी पिघलने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे गॉंद त को इसको एक से दो मिनट के लिए भून लेना बहुत जल्दी भून के तयार हो जाता है अज की पूरी रैसिपी में जो फ्लेम है वो लोटू मिडिम रहेगा तो यह बहुत जल्दी ही भून गया अब इसको हम एक प्रेट में लग निकाल लेते हैं अब उसी पैन में हम दु कि उसमें से थोड़ा सा घी बच गया है तो यहां पर हम एक टेबल स्पून घी इस्तिमाल करेंगे और इसके अंदर हम लेंगे काजू देखो काजू मैंने टुकड़ा वाला लिया है क्योंकि लास्ट में भी हमको इसको थोड़ा दरदरा कूट रहे हैं प्रीजना पड़े चमच घी लीजेगा और इसके अंदर आप डालेंगे मखाना यह एक कब भर के मैंने मखाना लिया हुआ है अब इसको भी हम भूल लेंगे एकदम क्रंची हो जाएगे तम करारा हो जाएगे एकदम कंचे जासा बजने लगेगा यह आपको उस हद तक भूना है लेकिन एक च चीज का खया लगना है जो आपका गौंध होगा नो इसको बहुत जादा देर तक नहीं पीसना पस एक पल्स वाला बटन दबा के शोड़ देना हो उतने में हो जाएगा तो इसके लिए आप बहुत जादा अपनी मशीन को ना चला है तरह आपने जितने भी ड्राइफूट को रोज किया था आप सभी को दरदरा पीस लें और इसको एक प्लेट में निकाल लें देखे इस तरीके सी हो जाएगा बहुत जादा बारिक नहीं पीसना थोड़ा मोटा ही पीसना अब इसको आप थोड़ा साइड में रख दीजिए आप हम इसकी लास्ट स्टेश पर चलत कि यहां जिनलता कष्कालें इसको जवाल नहीं है अफे से अंसे उंगली थरूस्स इंदर दो vegetables को चैककर नहीं हो फिर इसके अंदर प्रकादार वनना चाहिए उस राशनी में पानी बहुत कम डाला चाने आपका मिदन बंगा नारिल पर यहां है तो तो आप बाद तुरंत आपको गयस बंत कर देना लिए ना यहां पर और घ्रीद का पाउडर ला देना है कितना नारिल बंग कर देना यह बहुत जदी कड़क हो जाएगा और आपका प्रशाद बिल्कुल भी सॉट नहीं बनेगा इसलिए नारिल पाउडर डालने के बाद तुरंत इसको बंद कर दें अच्छे से मिक्स करने के बाद एक मिनिट के बाद इसको उतार ले अब सारे आपको फास फास करने तो यहां हमने जो नीचे बटर पेपर लगा है उसका एक मकसद है कि जब हम अपनी बर्फी को जो डी मोल्ड करेंगे तो यह बहुत असानी से भाद निकलाएगी अब इसको में जमने के लिए छोड़ देना है 15-20 मिनट या 1 घंटा जो भी टाइम लगेगा इसको जमने के बाद आप आपको इसको एक ट्रे में निकाल लेना है देमोल्ड करने से पहले आपको एक चीज के खैल रखना है कि पहले आप इसको ऊपर से चैक कर लेंगा उपर की परत इसके थुड़ी से ड्राय हो गई है तब ही आप इसको डिमोल्ड करें क्योंकि अगर बहुत धाड़ा धीली र सकते हैं तो देखिए आपर देखिए बर्फी बहुत एक्षी सेट होई है प्रशाद के लिए परफेक्ट ऑप्शन है इस जनमास्तमी के मौके पर यह पर्फेक्ट भोग है सबसे बड़ी बात इसको घर पे बनाना बहुत ही असान है बहुत ही जटपट से तयार हो जागा आपका उमेद करता हूँ कि यह रैसिप आपको बहुत अच्छी लगी और अच्छी लगी तो प्रिश इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कियिए अगर हमारे चैनल पें नए है तो प्लिश हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो फिलाल था थो आधरई यह ए झार झार कर दो